Friends, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की और भी वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। दोस्तों, अलसी हमारी रोजमर्रा की जिंदगी को आसान बनाने में अहम किरदार निभाती है। इसके छोटे से बीजों में सेहत के लिए फायदेमंद हजारों गुण होते हैं। पेट, दिल और रक्त आदि सभी की सुचारू रूप से काम करने में अलसी बेहद मददगार होती है। तो आइए जानते हैं कि अलसी किन किन तकलीफों से आपको बचा सकती है। अलसी वास्तव में गुणों की खान है। लोग इसके प्रति अधिक सजग नहीं होते। अलसी का नियमित सेवन हमें कई प्रकार के रोगों से छुटकारा दिला सकता है। अलसी में omega-3 fatty acid होता है जो हमें कई रोगों से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है। omega-3 हमारे शरीर के अंदर नहीं बनता, इसे भोजन द्वारा ही ग्रहण किया जा सकता है। शाकाहारियों के लिए अलसी omega-3 fatty acid का अच्छा स्रोत है। मांसाहारियों को ये मछली से मिल जाता है। अगर आप स्वयं को निरोग और चुस्त दुरुस्त रखना चाहते हैं तो रोज कम से कम 1-2 चम्मच अलसी को अपने आहार में शामिल करिए। अलसी शरीर को ऊर्जा व स्फूर्ति प्रदान करती है, कैंसर रोधी हार्मोन्स की सक्रियता बढ़ाती है, रक्त में शर्करा तथा कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करती है, जोड़ों के दर्द में राहत दिलाती है, पेट साफ रखने का घरेलू व आसान नुस्खा है, हृदय संबंधी रोगों के खतरे को कम करती है, हाई ब्लड प्रेशर कंट्रोल करती है, त्वचा को स्वस्थ रखती है एवं सूखापन दूर कर एक्जिमा आदि से बचाती है। ये शरीर में अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाती है और खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करती है। इसका नियमित सेवन रजोनिवृत्ति संबंधी परेशानियां दूर करता है, लीवर को स्वस्थ रखती है। दोस्तों, खांसी में अलसी के बीज का पाउडर बनाकर उसकी चाय पीने से लाभ होता है। इसका सेवन दिन में 2-3 बार करें। 1 चम्मच अलसी पाउडर को आधा गिलास पानी में 12 घंटे तक भिगोकर रखें। दिन में 2 बार इसका सेवन करें। पीने से पहले इसे छान लें। अगर आप स्वस्थ व्यक्ति हैं तो रोज सुबह शाम 1-1 चम्मच अलसी का पाउडर पीने के साथ सब्जी, दाल या सलाद में मिलाकर लें। डायबिटीज के मरीज को 25 ग्राम अलसी खाना चाहिए। उन्हें पिसी अलसी को आटे में मिलाकर रोटी बनाकर खाना चाहिए। कैंसर रोगियों को 3 चम्मच अलसी का तेल पनीर में मिलाकर उसमें सूखे मेवे मिलाकर देने चाहिए। अलसी सेवन के दौरान खूब पानी पीना चाहिए क्योंकि इसमें अधिकतर फाइबर होता है जिससे प्यास ज्यादा लगती है। दोस्तों, अलसी का तेल भी गुणों से भरपूर है। अगर त्वचा जल जाए तो अलसी का तेल लगाने से दर्द व जलन से राहत मिलती है। इसमें विटामिन ई होता है। इसका कुष्ठ रोगियों को सेवन करना चाहिए, त्वचा पर लाभ होगा। कुछ लोगों का मानना है कि अलसी गर्म होती है, इसलिए गर्मी के मौसम में इसका सेवन नहीं करना चाहिए, लेकिन इस पर मतांतर है। कुछ लोगों का मानना है कि अलसी का सेवन किसी भी मौसम में किया जा सकता है, जबकि कुछ ऐसा नहीं सोचते। हालांकि अलसी में कई गुण होते हैं और इसका सेवन स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होता है। फिर भी आपको चाहिए कि किसी विशेषज्ञ से सलाह जरूर लें, वरना कई बार असंतुलित मात्रा आपकी सेहत के लिए कुछ परेशानियां भी पैदा कर सकती है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करें। इसके साथ ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की और वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। Thank you.